नमस्कार, मैं ऋषु कुमार आप सभी का Shiksha Shree में स्वागत करता हूं। आज का ये स्पेशल gk का क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस क्लास में हम भारतीय रेलवे से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किए हैं। पूरे क्लास हिंदी में कवर किया गया है, इंग्लिश वालों के लिए अलग से कवर कर दिया जाएगा। इस क्लास से rrb, ntpc और ग्रुप डी में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग इसे पूरे तरीके से अच्छे से देखिएगा। पीडीएफ के लिए Telegram चैनल से जुड़ जाएं और इंस्टाग्राम और Facebook पे भी आप लोग फॉलो कर लें। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत की प्रथम रेलगाड़ी द्वारा कितनी दूरी तय की गई? ऑप्शन है बावन किलोमीटर, बासठ किलोमीटर, चौंतीस किलोमीटर या फिर छत्तीस किलोमीटर। इसका सही उत्तर होगा सी, चौंतीस किलोमीटर। कहाँ से कहाँ हुई कमेंट सेक्शन में बताएं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल नेटवर्क का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन है तीसरा, चौथा, पांचवा या फिर दूसरा। इसका सही उत्तर होगा बी, चौथा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल का स्लोगन क्या है? ऑप्शंस हैं राष्ट्र की जीवन रेखा, राष्ट्र सेवा की रोड, राष्ट्र की कार्रवाई सड़क या फिर अन्य। इसका जो सही उत्तर होगा वो ये होगा राष्ट्र की जीवन रेखा, लाइफलाइन ऑफ नेशन। अगला क्वेश्चन है, वृंदावन एक्सप्रेस किसके बीच चलती है? ऑप्शन है चेन्नई और मैसूर, बेंगलोर और मैसूर, चेन्नई और बेंगलोर या फिर बेंगलोर और चेन्नई। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी, चेन्नई और बेंगलोर। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेल कौन सी है? ऑप्शन है lifeline express, Rajdhani express, Vivek express या फिर शताब्दी एक्सप्रेस। इसका सही उत्तर होगा सी, विवेक एक्सप्रेस। अगला क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई? ऑप्शंस हैं उन्नीस सौ तेईस, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ इक्यानवे या फिर अठारह सौ नब्बे। इसका सही उत्तर होगा बी, उन्नीस सौ पाँच में। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई? ऑप्शंस हैं दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद या फिर कोलकाता। इसका सही उत्तर होगा डी, कोलकाता में।
अगला है, सबसे लंबी रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है? ऑप्शन है खड़गपुर, गोरखपुर, कानपुर या फिर नई दिल्ली। इसका सही उत्तर होगा गोरखपुर, पहले खड़गपुर में था। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम विद्युत ट्रेन कब चली? ऑप्शन है उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ पच्चीस में या फिर उन्नीस सौ सड़सठ में। इसका सही उत्तर होगा सी उन्नीस सौ पच्चीस में। अगला क्वेश्चन है, भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? ऑप्शन है अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ उनसठ या फिर अठारह सौ सैंतालीस। इसका सही उत्तर होगा अठारह सौ तिरपन। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी का नाम क्या है? ऑप्शन है रॉयल ओरिएंट एक्सप्रेस, सदाए सरहद, सद्भावना एक्सप्रेस या फिर समझौता एक्सप्रेस। इसका सही उत्तर होगा डी समझौता एक्सप्रेस, पुरानी दिल्ली से चलती है ये। अगला है, भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? ऑप्शन है उड़ीसा, मेघालय, आंध्र प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। इसका सही उत्तर होगा बी मेघालय। नॉर्थ ईस्ट की ये सेवन सिस्टर में से एक स्टेट है जहाँ पर रेलवे लाइन नहीं है अभी। अगला क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय ने विलेज ऑन व्हील्स नामक परियोजना शुरू करने की घोषणा किस वर्ष की थी? ऑप्शन है दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार आठ, दो हज़ार दो या फिर दो हज़ार चार। इसका सही उत्तर होगा दो हज़ार चार। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे का रेल लाइन की लंबाई की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन है तीसरा, चौथा, पांचवा या फिर दूसरा। इसका सही उत्तर होगा बी चौथा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ रेलवे मुख्यालय नहीं है? ऑप्शन है अहमदाबाद, नई दिल्ली, हाजीपुर या फिर हुबली। इसका सही उत्तर होगा ए अहमदाबाद में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? ऑप्शन है उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचपन या फिर उन्नीस सौ उनसठ। इसका सही उत्तर होगा ए उन्नीस सौ पचास में। अगला क्वेश्चन है, भारत में रेल लाइन बिछाने का श्रेय किसे प्राप्त है? ऑप्शन है George Stephens, Lord Dalhousie, John Mathai या फिर अन्य। इसका सही उत्तर होगा बी लॉर्ड डलहौजी। अगला क्वेश्चन है, देश में माल परिवहन के निम्नांकित में से कौन सबसे बड़ा माध्यम के रूप में प्रयुक्त होता है? ऑप्शन है नौ परिवहन सेवा, वायु सेवा, बस या फिर रेलवे। इसका सही उत्तर होगा बी वायु सेवा।
अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहली ट्रेन कहाँ चली थी? ऑप्शन है मुंबई, दिल्ली, कोलकाता या फिर मद्रास। इसका सही उत्तर होगा ए, मुंबई। बॉम्बे टू थाने चला था। निम्नलिखित में से कौन सी दुनिया की सबसे लंबी रेलवे सुरंग है? ऑप्शन है गोथर्ड बेस टनल, सिकान सुरंग, यूलियन टनल या फिर चैनल टनल। इसका सही उत्तर होगा ए, गोथर्ड बेस टनल। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहली ट्रेन कब चली थी? ऑप्शन है बाईस अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, बाईस अप्रैल अठारह सौ तिरानवे को, इक्कीस अप्रैल अठारह सौ तिरपन को या फिर सोलह अप्रैल अठारह सौ छियासठ को। इसका सही उत्तर होगा सी, इक्कीस अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। अगला क्वेश्चन है, रेलवे बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग किया गया? ऑप्शन है अठारह सौ नवासी में, उन्नीस सौ उनचालीस में, उन्नीस सौ उनतीस में या फिर उन्नीस सौ चौबीस में। इसका सही उत्तर होगा डी, उन्नीस सौ चौबीस में। अगला क्वेश्चन है, रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश या फिर बंगाल। इसका सही उत्तर होगा ए, बिहार में। बिहार की राजधानी पटना से पास में ही है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? ऑप्शन है वित्तीय उपकरण, परिवहन उपकरण, भारतीय रेल या फिर पर्यटक उपकरण। इसका सही उत्तर होगा सी, भारतीय रेल। ये सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल नेटवर्क का एशिया में कौन सा स्थान है? ऑप्शन है तीसरा, दूसरा, पांचवा या फिर आठवां। इसका सही उत्तर होगा बी, दूसरा। अगला क्वेश्चन है, विश्व में प्रथम रेल कब चली? ऑप्शन हैं अठारह सौ बाईस, अठारह सौ बयालीस, अठारह सौ पच्चीस या फिर अठारह सौ अड़तालीस में। इसका सही उत्तर होगा सी, अठारह सौ पच्चीस में विश्व में प्रथम रेल चली थी। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे तेज चलने वाली गाड़ी कौन सी है? ऑप्शन है वंदे भारत एक्सप्रेस, शताब्दी एक्सप्रेस, राजधानी एक्सप्रेस या फिर दुरंतो एक्सप्रेस। इसका सही उत्तर होगा A, Vande Bharat express, New Delhi to Varanasi और नई दिल्ली टू कटरा चलती है। अगला है, भारत के किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, तमिलनाडु, राजस्थान या फिर उत्तर प्रदेश। इसका सही उत्तर होगा डी, उत्तर प्रदेश में। सबसे बड़ा राज्य होने की वजह से और घनी आबादी होने की वजह से सबसे ज़्यादा रेलवे लाइन इसी स्टेट में है।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है हाजीपुर, मुंबई, प्रयागराज या फिर गोरखपुर। इसका सही उत्तर होगा सी प्रयागराज, जिसे पहले इलाहाबाद से जानते थे। और आज का लास्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट किन्होंने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन है जॉर्ज स्टीफेंस, जॉन मथाई, अब्दुल रहीम या फिर लाल बहादुर शास्त्री। इसका सही उत्तर होगा बी जॉन मथाई। इस तरीके से ये भारतीय रेलवे से जुड़े महत्वपूर्ण सवाल का पार्ट वन कंप्लीट होता है। अगले पार्ट के लिए आप लोग बने रहें और भी बहुत सारे भारतीय रेलवे से जुड़े प्रश्नों को अगले पार्ट में कवर किया जाएगा। इसके पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।